नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ facebook account deactivate kaise kare. दोस्तों, अगर आप भी अपने facebook account को deactivate करना चाहते हैं अपने फ़ोन से तो आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, facebook account को deactivate करने के लिए आपको अपने फ़ोन में Facebook को ओपन कर लेना है। Facebook को ओपन करने के बाद ऊपर के कोने में थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद ऊपर के कोने में आपको सेटिंग का आइकन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको सेटिंग के आइकन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट में अकाउंट सेंटर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको अकाउंट सेंटर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पर्सनल डिटेल्स का। तो यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको बीच में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डीएक्टिवेशन और डिलीशन का। तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको अपने Facebook प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पे deactivate account सेलेक्ट ही होगा शुरू में। तो यहाँ पे आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट ही रहने देना है और इसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पे आपको अपने Facebook का पासवर्ड टाइप कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे Facebook पूछ रहा है कि आप अपने facebook account को किस रीज़न की वजह से deactivate करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारा रीज़न देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कोई एक रीज़न सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट वाले रीज़न को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पे नीचे में कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पेज फिर से आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑटोमेटिकली डीएक्टिवेट my account. यहाँ पे सेवन डेज का जो आपको ऑप्शन दिख रहा होगा इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे डे का ऑप्शन दिख रहा होगा कि आप अपने facebook account को कितने दिन में deactivate करना चाहते हैं, वो ऑप्शन यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ये ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे तो आपका facebook account उस दिन में डीएक्टिवेट हो जाएगा, या फिर आप अपने मन से facebook account को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा don't deactivate automatically. तो आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद फिर से यहाँ पे नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पे आपको deactivate my account का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको deactivate my account के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका facebook account deactivate हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जिस facebook account को मैंने deactivate किया वो facebook account यहाँ पे deactivate हो चुका है। तो आपको भी इसी तरह से facebook account को deactivate करना है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।